इतनी भारी टैबलेट्स मतलब देखो 750 में जो है आ, सिर्फ कितनी गोलियाँ आती है, आई थिंक थर्टी गोलियाँ आती है, सहा पंचे तीस, थर्टी गोलियाँ आती है। ये गोलियाँ मैंने तब खरीदी थी जब मैं शिरडी में रहती थी और मुझे बहुत चिंता होती थी अपने फादर की, क्योंकि जब मैं थी इनके हाथों में गोलियाँ देती थी और ये ख़ुद वो गोलियाँ कभी भी नहीं खाते थे। तो मैं जब शिरडी गई तो मैंने उनके लिए गोलियाँ ख़रीद कर उनके हाथों में दी और कहा कि मैं अब आपके पास नहीं हूँ तो आपको ख़ुद ये गोलियाँ खानी है, लेकिन उन्होंने नहीं खाई। जबकि उन्होंने ख़ुद कबूल किया था कि जब से ये गोलियाँ मैं ले रहा हूँ मैं बहुत बहुत खुश रहता हूँ, आनंदी रहता हूँ, मुझे सब कुछ अच्छा अच्छा लगने लगता है, मुझे ड्रिंक लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। और जैसे ही उन्होंने मतलब ये जो भी हो, देखो इतनी भारी गोलियाँ, इतनी अच्छी गोलियाँ, जिसको जिस इंसान को पता है कि इसमें जो है रहस्य पड़े हुए हैं कि आयुर्वेदिक गोलियाँ जब ये लेते हैं उनका बीपी कंट्रोल में रहता है, हार्ट अच्छा रहता है, सब कुछ अच्छा रहता है, खुश रहता है इंसान, आरोग्य अच्छा रहता है, मेहनत ज़्यादा कर सकता है। बट फिर भी उन्होंने वो गोलियाँ नहीं ली और आज चुपके से उन्होंने वो गोलियाँ बाहर निकाली तो देखा तो एक्सपायरी डेट इसकी हो चुकी थी। बट उनका कहना है कि ये आयुर्वेदिक गोलियाँ है तो आयुर्वेदिक को ऐसा कुछ नहीं होता। बट मैंने उनसे कहा कि आयुर्वेदिक भी हो, जो कहा है उन्होंने कि तीन साल के अंदर अगर इसकी एक्सपायरी डेट होती है तो कुछ तो रीज़न होगा। अगर ये गोलियाँ इतनी पावरफुल है तो हो सकता है कि एक्सपायरी डेट होने के बाद कुछ साइड इफ़ेक्ट भी इसका हो। तो ये मुझे भी ज़रूरत है, मैं इसको चेक करने वाली हूँ, क्योंकि मैंने आ, हमेशा देखा है कि बैद्यनाथ की एक गोली का देखा था तो आयुर्वेदिक गोलियाँ का दस दस साल का जो होता है चलती है वो, मतलब दस साल तक भी उसको खा सकते हैं, लेकिन इसकी एक्सपायरी डेट बहुत कम लिखी है, तीन साल तक। तो मैं इसको चेक करूँगी, मुझे नहीं लगता कोई साइड इफ़ेक्ट होगा क्योंकि ये आयुर्वेदिक है। बट मैं किसी को प्रोत्साहन नहीं दूँगी कि भाई एक्सपायरी डेट हो चुकी गोलियों को तुम खाओ। बट मैं पहले इसको ख़ुद पे एक्सपेरिमेंट करूँगी कि मेरे ऊपर ये कैसे इफ़ेक्ट करता है। तो कुछ होने वाला नहीं, जहर तो नहीं होने वाला इसमें। बट ऐसा वीडियो बनाना गलत है कि आप एक्सपायरी डेट हुई गोलियों को खाओ, तो मैं ये नहीं कहती, बट ये आयुर्वेदिक गोलियाँ इतना मुझे पता है।
तो उन्हें तो नहीं खाने दिया मैंने, क्योंकि वो एनर्जी डिटेक्ट नहीं कर सकते। मैं इसकी एनर्जी ज़रूर डिटेक्ट कर सकती हूँ। <laughs> मैं साईं बाबा से भी पूछ सकती हूँ क्या ये ठीक है। बट देखिए कैसे एक Divine Feminine जो होती है उसकी अच्छी क्वालिटीज़ की भी कदर नहीं होती है। उसने जो है, मैंने टीवी पे प्रोग्राम देखा, जब मुझे बहुत तकलीफ़ हुई, मैं आज भी सबको बोलती हूँ कि जिनको भी हेल्थ प्रॉब्लम्स है बहुत ज़्यादा, मेंटल प्रॉब्लम्स भी है बहुत ज़्यादा, क्योंकि मुझे याद है मेरी सेकंड सिस्टर की जब डिलीवरी हुई थी उसका बहुत बीपी बढ़ा था, बहुत सूजन बॉडी में आई थी और सबको लगा इसका मानसिक संतुलन बिगड़ गया, बट उसने जो है मतलब ये गोलियाँ मैंने उसको दी, उसका मानसिक संतुलन भी ठीक हो गया, उसका मतलब वो तो उसके दिमाग में ही चला चला गया उस दिमाग से कि कहीं वो सोच रही थी उसका मानसिक संतुलन तो नहीं बिगड़ा है, ऐसा ही लगा सबको, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, गोलियों से तुरंत ठीक हो गई, बीपी भी नॉर्मल हो गया और एकदम एक्टिव हो गई और मेरे ऊपर कहीं ना कहीं जो है उसका विश्वास बढ़ गया। बट जो क्वालिटीज़ होती है कि जहाँ डेविल फेमिनाइन अपनी माँ जो उसको बताती है वही उसको सही लगता है कि तुझसे ये जलती है, तेरा घर ये देख के आई, तुरे तेरा इतना अच्छा घर है, ये जलने लगी। तो रियल बात क्या है वो नहीं बताती वो आ, कि किस तरह से छेड़ती है, परेशान करती है। तो मुझे जब ज़्यादा परेशान करती है मेरी सौतेली माँ तो मैं बोलती हूँ कि देखना तुम्हारे बच्चों को दे भगवान एक दिन ऐसा सबक सिखाएगा फिर तुमको लगेगा कि तुमने मेरे साथ क्या किया है। तो फिर वो जाके बोलती है मेरे स्टेप सिस्टर को, देखो तुम्हारे लिए उसने ऐसा बोला है, मतलब जहर फैलाना। तो मैं तो कट ऑफ ही कर चुकी हूँ, मुझे अब किसी से कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है, क्योंकि खून तो खून ही है, वो तो कभी बदलने वाला नहीं है। तो अपने मतलब कर्म कर, नेकी कर दरिया में डाल, ऐसा ही मैंने सोच रखा है। और जिसके कर्म वो खुद जाने। मेरे ऊपर किन किन लोगों ने मिलके काले जादू किए हैं ये मैं नाम नहीं बताऊंगी, अब मेरी सौतेली माँ हो या उनके कई सारे बच्चे हो। तो मुझे याद है वो दिन जब मैं सौतेली माँ को मैंने बोला था अपने कि देखो तुम मुझे ब्लैक मैजिक करके परेशान मत करो, क्योंकि क्या होता है जो भी Divine Feminine को ब्लैक मैजिक करके परेशान करता है उनके ड्रीम्स में भी सांप आते हैं, उनको काटते हैं, उनको परेशान करते हैं। बट फिर भी इन लोगों को समझ में नहीं आता। फिर मेरे ड्रीम में भी आते हैं और उनको काटते हैं, मुझे नहीं काटते, उनको काटते हैं। तो मैं हंस रही थी और उनको बता रही थी कि परेशान करना बंद करो, नहीं तो सांप आ जाएंगे और आपको ड्रीम में काटेंगे फिर, तो इसलिए मुझे परेशान करना बंद करो। तो इन्होंने क्या किया मैं बताती हूँ। वो एक तांत्रिक के पास गए, जो एक उन्होंने जो है भयंकर कुछ ऐसा करवाया कि जैसे कोई डाकिनी शाकिनी, पता नहीं कौन सी भूतनी थी वो उसके ऊपर, उसको मेरे ऊपर सेंड किया गया और मेरी स्टेप सिस्टर भी उसमें शामिल थी। उसने बोला, आज तुम दिखाओ ही नाग किसके ड्रीम में आते हैं। और तुरंत उस नाइट को मैंने देखा कि मैं एक बहुत ही काली भयानक भूतनी मेरे बेडरूम में आई है और उसने जो कुछ मेंढक छोड़े हुए मेरे ऊपर और मैं बड़ी खुश हो गई हूँ। मैं बोल रही हूँ, सांप निकला है, सांप निकला है। तो मुझे सांपों से बहुत प्यार है। तो मैं बड़ा उठी और मुझे बोली, कहाँ है कहाँ है सांप? मुझे देखना है, मुझे कहाँ देखना है? क्योंकि मुझे पता था कि ये सांप जो है शिव जी मेरे ड्रीम्स में भेजते हैं और मेरी मदद के लिए भेजते हैं। तो मैंने बोला, कहाँ है कहाँ है? तो वो भयंकर भूतनी जो है बड़े अजीब तरीके से हंस के मेरी तरफ देखने लगी। फिर भी मुझे समझ में नहीं आया, मुझे ड्रीम में समझ में नहीं आया कि बाप रे ये तो भूतनी है। मैं उसको भी पूछ रही हूँ, कहाँ है सांप, कहाँ है सांप? <laughs> तो उस तरह मुझे पता चल जाता है कौन कौन किस साजिश में शामिल है। मुझे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मैं आँखों में ही देख के पता लगा सकती हूँ कि किसके दिल में क्या चल रहा है। बट समझते नहीं लोग, उल्टा मेरे ऊपर आरोप लगाते हैं कि मैं सौतेली बहन से जलती हूँ, पता नहीं शायद मैं उसके ऊपर कुछ प्रयोग करती हूँ, जबकि वो खुद ही मेरे ऊपर ऐसे प्रयोग करते हैं, कभी डर के या कभी जल के। तो मैंने तो कभी ब्लैक मैजिक ऐसी चीज़ों के लिए पैसे भी नहीं खर्च किए, ना ही मैंने कोई ऐसी चीज़ की है, मैं तो ईश्वर का ही करती हूँ। बट ये लोग जो है तरह तरह के तांत्रिकों के पास जाते हैं और जो है वो करना है वो कहीं करते हैं। मेरे स्टेप सिस्टर ने मेरे मुझसे एक बार कहा कि देखो ना, जो ऐसे मीठी मीठी बातें करके, हाँ देखो ना, जो जैसा करता है ना उनको वैसा ही भोगना पड़ेगा, देखो उनके साथ भी वैसा ही होगा। तो मैंने कहा नहीं नहीं, उनके साथ वैसा बिल्कुल नहीं होगा, वो अपनी पूरी लाइफ बहुत ही अच्छे तरीके से जिएंगे, लेकिन मृत्यु के पश्चात उनको, उनकी आत्मा को जो है ये भोग भोगने पड़ेंगे। उस वक्त उनके साथ कोई भी नहीं होगा, फैमिली मेम्बर भी नहीं होगा, और जो है वो किसी को अपना दुख बता भी नहीं पाएंगे और हज़ारों वर्षों तक जो है उस यातना को उनको भुगतना पड़ेगा। जैसे कि ब्लैक मैजिक के लिए जिन लोगों की अकाल मृत्यु हुई रहती है, ऐसी ऐसे कोई शरीर होते हैं या जो भी होते हैं उनको कंट्रोल में किया जाता है ऐसी आत्माओं को, जो कि पहले से ही बहुत दुखी है, गुस्से में है या क्रोध में है, उनको कंट्रोल किया जाता है और उनको बोला जाता है जा जाके इसका सर्वनाश करके आ। तो ऐसे में वो आत्माएं मजबूरी में, लाचारी में जाती है, क्योंकि उनको कंट्रोल किया गया होता है, रहता है और जो है परेशान करती है।
बट अब इनको क्या सबक मिलेगा जो ऐसा कर रहे हैं, उनको भी वही सबक मिलेगा। जब ये मरेंगे इनकी आत्माओं को भी कंट्रोल किया जाएगा और गलत कार्य के लिए छोड़ा जाएगा, इनको भी बोतल में बंद करके रखा जाएगा। तो इनको जो है आज जो है ऐश्वर्य भोग रहे हैं, आराम भोग रहे हैं, कार में घूम रहे हैं, फाइव स्टार होटल में घूम रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं। तो आगे की स्टोरी क्या है इनको ना भूतो ना भविष्यति, इनको पता ही नहीं है कि शरीर के अंदर ये भोग भोग रहे हैं। जब शरीर से बाहर आत्मा निकलेगी तो उसको क्या भोग भोगने पड़ेंगे। तो मैंने देखा कि अपनी स्टेप सिस्टर की आँखों में इतना भयंकर डर था, क्योंकि उन्होंने वो किया था, उन्होंने किया था, मुझे एक्सपीरियंस आए थे। तीन, जब उन्होंने मुझे चैलेंज किया था कि आज देखते हैं, तीन रात तक मैं मतलब ऐसे डर के उठ रही थी और मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्यों डर रही हूँ। जब भी मतलब क्या होता है कि आपके दिमाग को, आपकी बॉडी को नहीं पता हो रहता है कि आपके साथ क्या हो रहा है, लेकिन आपके आत्मा को पता हुआ रहता है। वो आपको जगाती है, बताती है, डराती है और समझाती है कि देखो ऐसा ऐसा चल रहा है। तो वो मेरे साथ हुआ, मैंने उनकी आँखों में डिटेक्ट कर लिया, वो एक भयंकर तरीके से डर गई, क्योंकि वो कहीं ना कहीं एक फिफ्टी परसेंट डीएनए जो है मेरे फादर का है, जो कि एक डिवाइन डीएनए है। तो, तो I hope कि ये फिफ्टी परसेंट डीएनए उनको जागृत करे, उनको समझाए कि आज भी तुम जो है सुधर सकते हो। मैंने कुछ दिन पहले ड्रीम देखा था, दो दिन पहले, तो इनके हाथों में मैंने सांप का कांटा देखा। <laughs> अब ये कहने का मतलब है कि कोई जो आसपास के आपका निकटवर्ती है, जो अपना ही है, वो धोखा देने वाला है। तो भाई और धोखा देने से पहले समझ जाओ जो भी मैंने समझाने की कोशिश की है। किसी भी डिवाइन सोल को अगर आप परेशान करने जाते हो तो उसके परिणाम गलत, गलत और गलत ही होते हैं। आप जो हो खुद ही अपना जो हो नुकसान करने वाले हो अगर आप ऐसा करते हो। ड्रीम में मैंने यार ये भी देखा कि कोई मेरे खाने पीने से लेकर <laughs> बहुत गंदे कमेंट्स कर रहा है। हाँ, मुझे जो है भूख कंट्रोल में नहीं होती है। मैं जो हूँ, मुझे बच्चों की चीज़ें बहुत पसंद है। जैसे मेरे भांजों के लिए अगर भांजे अगर कुछ खा रहे होते हो तो मुझे उन शेयरिंग करना बड़ा पसंद है, शेयर लेना पसंद है। एक्चुअली बच्चों के लिए बहुत सारी चीज़ें मैं ख़रीदती भी हूँ, लेकिन बच्चे जो भी खाते हैं मुझे बड़ा पसंद आता है उनके साथ मिलकर खाना या उनसे शेयरिंग करना।
तो एक बार हुआ ऐसे कि मुझे आइसक्रीम खाने का बड़ा मन किया और यार हमारे यहाँ प्रॉब्लम बड़ी है, सारे दुकान जो है ना बहुत दूर दूर है, दो किलोमीटर दूर जाके लाना पड़ता है, तो यहाँ पे कुछ नहीं मिलता। तो ये बड़ी प्रॉब्लम है। मतलब वो मैंने देखा कि वो आइसक्रीम खा रहा है, तो मेरे स्टेप सिस्टर का जो बेटा है उसको वो मुझसे बहुत प्यार करता है, मतलब वो अच्छा रहता है मेरे साथ। और तो मुझे लगा यार तो ये तो मेरा फ्रेंड है, ये तो मुझे थोड़ी सी आइसक्रीम ज़रूर दे देगा। तो मैंने उसको पूछा क्या मैं लूँ थोड़ी सी आइसक्रीम आइसक्रीम क्योंकि उसको भी बहुत पसंद थी। अब उसका भी मन नहीं कर रहा है लेकिन मौसी से प्यार तो है। तो, तो उसने कहा ठीक है लेकिन थोड़ा सा। तो मैंने उसका थोड़ा सा आइसक्रीम खाया, लेकिन फिर उसको लगा इसने कुछ ज़्यादा ही खा लिया है, तो वो रोने लगा ज़ोर ज़ोर से और मेरी हो गई पंचायत। अभी उसी चीज़ का जो है फ़ायदा मेरे स्टेप मदर ने ले लिया कि देखो बच्चे का आइसक्रीम तक ये खा गई। <laughs> तो उसको तो मतलब चांस ही चाहिए था झगड़े करने के लिए। तो बड़ी मतलब इंसल्टिंग सी फीलिंग हुई मेरे को। और जो भी है, बट जो गलत आत्माएँ होती है, जैसे मेरे स्टेप मदर हमेशा ऐसी चीज़ों को जो गंदे तरीके से दिखाना कि देखो इसने जो है छोटे बच्चे का आइसक्रीम भी खा लिया। तो ये एक्चुअली वो बात नहीं थी, हम फ्रेंड्स थे ना वो, तो मैं उसका थोड़ा सा आइसक्रीम चख सकती थी। बट मैंने देखा कि वो बात इतनी फैलाई गई और जो है ड्रीम में भी मुझे जो लोगों के जो है, अरे यार ये होता है Divine Feminine, कोई गंदे कमेंट कर रहा है तो जो है उसको ड्रीम में दिखाई देता है कि कौन कर रहा है। अभी ये जो मेंबर है मेरे स्टेप सिस्टर के घर का है, तो समझदार को इशारा काफ़ी है। आ, देख लिया भाई आप क्या कमेंट कर रहे थे, मुझे सब सुनाई दिया। अब ये सोचेंगे कि ये जो है पागल है, इसको तो इमेजिनेशन में कुछ भी होता है। तो आज तक मैंने जितने एक्सपीरियंस दिए वो कम है क्या, खुद सोच लो। मेरे ऊपर कमेंट्स करने जाओगे ना, क्योंकि मैं बताती हूँ कि ऐसे कमेंट्स कुछ लोगों ने किए थे, उसके बाद उनके साथ क्या हुआ मुझे अच्छी तरह से पता है, मैं बताऊंगी नहीं। तो ब्लैक मैजिक करना छोड़ दो, गंदे कमेंट पास करना छोड़ दो, ऐसा ही बोलूँगी मैं, क्योंकि बहुत बुरे परिणाम होते हैं जब डिवाइन सोल के साथ जो है ब्लैक मैजिक किया जाता है। बहुत ही बड़े लेवल पर भयानक परिणाम जो है उसका देखने को मिलता है। बट ये जो एक ईगो होता है ना इंसान का, वो जो है उसको समझने ही नहीं देता कि भाई सचमुच तो गलत कर रहा है। उसमें से क्या होता है कि डेविल सोल्स जो एक डेविल फेमिनाइन होती है घर में Divine Feminine के, वो इस तरह लोगों के माइंड को कंट्रोल कर लेती है, नहीं नहीं इसकी क्या इसकी क्या औकात है, अगर ये डिवाइन सोल होती तो इसके साथ इतना गलत क्यों होता, उल्टा यही पापी है, मतलब भाई भाई बहनों को भड़काती है, ब्लैक मैजिक करती है, ऐसा करती है वैसा करती है, इसका तो गलत करना ही चाहिए। इस तरह से हो क्या रहा है, एक बुरी आत्मा जो है सौतेली माँ के शरीर में घुस कर कहिए या ऑलरेडी पैदाइशी वो गलत आत्मा है, डेविल सोल है, तो ये सर्वनाश कर रही है उन लोगों का जो बच्चे इस घर में पैदा हुए हैं। उनको मिसगाइड करना, उनको ब्लैक मैजिक के लिए प्रोवोक करना, उनको बताना कि ये तुम्हारी सिस्टर नहीं है, ये जो है सौतेली और ये तुम्हारा जो है सिर्फ बुरा चाहती है, तुमको इतना अच्छा घर मिला है, ये जो है जलती है तुमसे क्योंकि तुमको सब कुछ बहुत अच्छा मिला है, तुमको बेबी है, तुमको घर है, पैसा है, सब कुछ है, ये तुमसे जलती है, अब तुम जो हो ब्लैक मैजिक करके इसका बदला ले सकते हो। तो मतलब इस तरह से भगवान तो है Divine Feminine को बचा ही लेंगे, या उसकी वो लर्निंग है, उसको जो है फाइट करनी है, जैसे महाकाली को जो है राक्षसों के साथ फाइट करनी है, तो वो लर्निंग है कि ब्लैक मैजिक से भी उसको फाइट करनी है। लेकिन परिणाम स्वरूप इनके साथ क्या होगा, इसकी चिंता मुझे हर वक्त लगती रहती है। हर वक्त मैं साईं बाबा से प्रेयर्स करती हूँ कि हे ईश्वर, मेरे जो भी सौतेले भाई बहन हैं उनको अच्छी बुद्धि देना आप, उनकी वो ऐसे कार्य ना करे, ऐसे कार्यों से बचे, क्योंकि ये जो है सौतेली माँ उनको भड़काती है, उनको गलत राह दिखाती है। आप जो हो उनको गलत राह में जाने से बचाओ, क्योंकि जो भी Divine Feminine के साथ गलत करता है उसका सर्वनाश हो जाता है, कुछ भी नहीं बचता। तो आप कहोगे कि यह क्या है, ये Divine Feminine है या कोई खुद को पता नहीं क्या माँ दुर्गा समझ रही है, क्या समझ रही है। देखो, जो मुझे देखता है, मेरी थर्ड आई ओपन है, मैं फ्यूचर देख सकती हूँ, मैं पास्ट देख सकती हूँ, पिछला जन्म देख सकती हूँ, अगला जन्म देख सकती हूँ। जो मुझे ईश्वर ने दिया है उस चीज़ का जो है मैं फ़ायदा आपके लिए सोच रही हूँ, आपको गलत राह में जाने से बचा रही हूँ। मैंने बहुत दुआ मांगी अपने भाई के लिए साईं बाबा से कि इसको जो है आप गलत राह में जाने से बचाओ, नहीं तो जो है इसका सर्वनाश हो जाएगा। तो मुझे साईं बाबा ने एक ड्रीम दिखाया जिससे मुझे आशा उत्पन्न हुई। उन्होंने मुझे दिखाया कि मैं शिरडी में गई हूँ, मेरे पास आधार कार्ड है, और मैंने देखा कि मेरा भाई जो है सेवा में लगा है साईं बाबा के, और वो जो है लड्डू बना रहा है। जैसे आचारी, मराठी में आचारी कहते हैं ना, जो खाना बनाने वाले होते हैं, उस तरह से उसने जो है कमर पे धोती जैसा बाँध रखा है, शर्ट नहीं पहना है, उसकी पीठ मुझे दिख रही है। और जो है मस्त वो लड्डू बना के सेवा कर रहा है साईं बाबा की। तो क्योंकि मैंने वो भी प्रार्थना की थी कि इसको जो है आप इसको अच्छी बुद्धि दो, इसको मतलब अवेकनिंग करवाओ, इसकी सत्य क्या है, असत्य क्या है, क्या अच्छा है, क्या गलत है, उसको आप समझाओ। और जो है आपकी सेवा में लगाओ ताकि ये कहीं भी गलत राह पर ना जाए, भट ना भटके, गलत डेविल सोल्स के साथ मिलकर एक राक्षस ना बन जाए। इससे अच्छा है आप इसको जो है आपकी सेवा में लगाओ। तो उन्होंने जो है वो ड्रीम मुझे दिखाया कि वो लड्डू बना रहा है, सेवा कर रहा है साईं पापा की। और कहीं पे उसी ड्रीम में मुझे देखा कि कोई लड्डू बनाने वाले के, मतलब जो लड्डू बना रहा था, तल रहा था बूंदी, बूंदी के लड्डू बना रहा था, तल रहा था बूंदी तेल में। तो किसी बूंदी बनाने वाले की आँखों में जो है वो तेल चला गया, जैसे एक बूंद तेल चली गई हो, तो वो शब्द सुनाई देने लगे। तो बूंद तो बूंदी का काम तो मेरा भाई कर रहा है, मतलब उसकी आँखों में जो है बूंदी बनाते समय जो घी हो, तेल हो, उसकी आँखों में एक बूंद साईं बाबा ने डाल दी है, ऐसा उस ड्रीम में दिख रहा था। मतलब उनका इशारा था कि मैं इसको अच्छे राह पे लाऊंगा, अपनी सेवा में लगवाऊंगा और तुम चिंता मत करना, मैं खौलता हुआ तेल इसकी आँखों में डाल के इसकी आँखें खोलूँगा और बिल्कुल भी इसको जो है गलत राह पे नहीं जाने दूंगा। इसको जो है उबलता हुआ तेल इसकी आँखों में डालूंगा और इसकी आँखें खोलूंगा कि देख तू क्या कर रहा है। तो मैंने कुछ दिन ये ड्रीम नहीं बताया, और क्योंकि कहते हैं कि अच्छे ड्रीम नहीं बताने चाहिए, बट I hope ऐसा ही हो। आ, मेरे जो जितने भी सौतेले भाई बहन हैं गलत राह में जाने से बच जाए, गलत चीज़ें करने से बच जाए। मेरे लिए मतलब नाम के लिए ही जो है ज़मीन दो एकड़ मुझे दी गई थी, जिसकी मैंने मन्नत मांगी कि एक एकड़ ज़मीन जो है वो उसके ऊपर मैं साईं बाबा का मंदिर बनाना चाहती हूँ। और अगर मेरा कोई संतान नहीं हुई, कुछ भी नहीं हुआ, तो बाकी दो एकड़ ज़मीन भी जो है मंदिर में ही जाएगी। तो ये संकल्प है मेरा। और अगर ऐसी ज़मीन कोई लेता है जो भगवान को दी गई है, तो अगेन साई चरित्र का चैप्टर फिफ्टी फोर्टी सेवन आप पढ़ो, जिसमें बताया गया है गौरी जो एक होती है अपने पास्ट लाइफ में जो है वो ज़मीन दान देती है शंकर भगवान को, जिसके बदले में शंकर भगवान जो है उसकी नेक्स्ट लाइफ में उसको बहुत सारी ज़मीन देते हैं, संपत्ति देते हैं। तो साईं बाबा बोलते हैं कि इस ज़मीन पर जो है सिर्फ गौरी का हक है, क्योंकि इसके पूर्व कर्मों की वजह से ये इसको मिला है। तो मेरी बुआएं हो या जो भी हो, जो भी बहुत जलती है, उनको बहुत तकलीफ़ होती है अगर मुझे कुछ मिलता है। तो मैं बोलती हूँ उन्हें भी कि ये जो कुछ भी मिल रहा है पूर्व कर्मों की वजह से मिल रहा है, क्योंकि सोल का एक स्वभाव होता है। जैसे इस जन्म में मैंने अपने, मुझे जो मिला हिस्सा, तो उसमें ऐश कर सकती थी, मैं ब्यूटी पार्लर जाना, यहाँ जाना, वहाँ जाना, पूरी दुनिया घूम सकती थी, भारी भारी कपड़े पहन सकती थी, वो ज़मीन बेचकर जो है मैं बैंक अकाउंट अपना भर सकती थी और जो है मज़े कर सकती थी। बट मैंने वैसा नहीं किया। जैसे एक डिवाइन सोल का स्वभाव होता है, मैंने वो ज़मीन ईश्वर को अर्पण कर दी। अगर मतलब इसी वजह से जो है, इस हो सकता है यही स्वभाव मेरा पास्ट लाइफ में रहा हो, पिछले जन्म में भी रहा हो, जिसकी वजह से जो है इस जन्म में भी जो है मुझे ये ज़मीन मिली है। तो मेरे कुंडली में भी जो है प्रथमेश जो है द्वितीय हाउस में है। प्रथमेश मतलब आप, द्वितीय हाउस मतलब आपका घर, वडिलोपार्जित मतलब पूर्वजों की संपत्ति। तो ऐसे इंसान को जो है पूर्वजों की संपत्ति मिलती है जो कि उसके पूर्व कर्मों से उसको मिली है। तो ऐसी संपत्ति को जो ईश्वर को दी गई है, अगर आप लेने जाते हो, मैंने आज अपने फादर का वार्न किया, देखिए आपको ईश्वर ने इतना दिया है, अब देखो आप बचपन में क्या थे और आज आपके पास क्या-क्या है। आपके पास किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, ना सोना, ना कार, ना ज़मीन, ना घर, हर वो चीज़ आपके पास है जो आप चाहते हो, हर वो सुख है, हर वो सौभाग्य है, सब कुछ है। फिर भी सिर्फ इस दो एकड़ ज़मीन पे अगर आप मतलब अपना होश खो बैठते हो, आपको लगेगा कि इतनी मैं इसको क्यों दूँ, तो भाई ये मुझे अपने पूर्व कर्मों की वजह से मिला है और इसको अगर आप लेने जाओगे तो ये तो मिलेगी ही नहीं, ये तो हज़म होगी ही नहीं। जितनी भी आपकी ज़मीन उसके आसपास है जो आपके पूर्वजों से आपको मिली है, वो भी ऐसा एक दिन आएगा कि उसको बेच कर आपको अपना पेट भरना पड़ेगा। मतलब सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, जितनी भी आपकी संपत्ति है एकदम चौपट ज़ीरो हो जाएगी। तो <laughs> आज तक के एग्ज़ाम्पल मैंने उनको गिनवाए और श्रीपाद वल्लभ चरित्र का एक एग्ज़ाम्पल बताया कि कैसे होता है कि एक ब्राह्मण जो होता है उसको यज्ञ करने के लिए बुलाया जाता है और वो यज्ञ में जाता है।
और जो घी होता है, जो हवन के लिए यूज़ करना है, उसको थोड़ा स्वार्थ हो जाता है, जबकि उसको अच्छी दक्षिणा मिली, सब कुछ मिला, उसके पास भी सब कुछ है, और वो हवन वाला घी वो जो है अपने घर में ले जाता है खाने के लिए, और तुरंत घर में आग लग जाती है और पूरा घर जा जल के राख हो जाता है। तो मतलब छोटे से स्वार्थ के लिए जो है ईश्वर ने इतना कुछ दिया है, उसको आप बर्बाद कर लेते हो छोटे से स्वार्थ के लिए। इसलिए जो हक का है वही हज़म होता है, जिसका, जिसके ऊपर आपका हक नहीं है वो चीज़ आपको जो है हज़म नहीं होती है, समझे आप? तो यही बात TWIN-FLAME जर्नी पर भी लागू होती है कि सरेंडर करो आप, जो आपका है वो ऑटोमेटिक आपके पास आ जाएगा, ये विश्वास रखिए, जितना है जो भी है, और अगर नहीं है तो नहीं आएगा। तो मतलब जो भी मिलता है पूर्व कर्मों से मिलता है, तो उस चीज़ को, कर्मों को जो है आप एक्सेप्ट कर लो, ईश्वर को सरेंडर कर दो। जो भी होता है डिवाइन प्लान के थ्रू होता है, तो जो भी होगा अच्छा होगा। आपके साथ TWIN-FLAME जर्नी में, मेरे बाप के साथ, मेरे स्टेप भाई ब्रदरों के साथ, सबके रिश्तेदारों के साथ, तो मैं वार्न करती हूँ उनको कि मत करो ऐसा, मत करो। बट वो जो है सिर्फ मुझे अशुभ समझना, बाद में वो परिणाम भोगते हैं और उनको लगता है कि यार ज़रूर इसने कर्ज किया है, इसने रेकी दिया होगा, इसने वो किया होगा, इसकी ज़बान काली है। हालांकि मेरी ज़बान भी काली है, <laughs> मैं सच बता रही हूँ। जैसे आप देखो मेरे अंगूठे पे कितने तिल है, मेरे पूरी बॉडी पे बहुत तिल है, तो और भयंकर काले तिल है, जैसे कोई महाकाली छुपी हो मेरे अंदर। और ज़बान पर भी तिल थे, जो कि मैंने ट्रीटमेंट करवाया, अ, क्या बोलते हैं उसको, साबूदाना जैसी गोलियां होती है ना, वो ट्रीटमेंट करवाया, उससे वो चला गया था। बीच में फिर वापस आ गया, मतलब, अ, डेढ़ साल तक मैंने वो ट्रीटमेंट लिया था, जिससे मेरा धीरे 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 वो जो है, अ, ज़बान के ऊपर के जो तिल थे वो गायब हो गए, कंप्लीट गायब हो गए, पूरी ज़बान जो है सफ़ेद हो गई मेरी। जबकि पहले ऐसे मतलब ऐसे तिल थे उसके ऊपर, और लोग मुझे बहुत अशुभ समझते थे कि कहते हैं कि जिनके ज़बान के ऊपर तिल होते हैं वो जो भी बोलते हैं सच हो जाता है, तो इसकी ज़बान काली है, <laughs> इसकी ज़बान काली है। तो वो भी था, मेरी ज़बान काली थी जो कि सफ़ेद हो गई ट्रीटमेंट के बाद। और फिर से कुछ तिल आते हैं, कुछ जाते हैं, मुझे समझ में नहीं आता। वो फिर से कुछ तिल काले हो जाते हैं, फिर से वो सफ़ेद हो जाते हैं। मतलब, काली या सफ़ेद ज़बान जैसे कह सकते हैं ना, तो ये होता है कि ज़बान के ऊपर केतु है ना भाई, अभी जो मेरा द्वितीय स्थान है उसके ऊपर केतु है, तो ये भी होता है कि केतु, जिनका केतु पावरफुल होता है, ऐसे लोग कुछ भी बोलते हैं तो वो सच हो जाता है। मतलब कुंडलिनी शक्ति होती है ना केतु, माँ पार्वती साक्षात आपकी ज़बान पे बैठी हो तो वो किसी की बात झूठ कैसे हो सकती है फिर। तो केतु वो भी जो है जल राशि में है, वृश्चिक राशि में है, शुक्र के साथ उसका ये है कनेक्शन है। तो मतलब ऐसे द्वितीय स्थान में जब शुक्र केतु युति वृश्चिक राशि में होती है तो ऐसे इंसान की जो है कुंडली शक्ति अवेक हो जाती है। तो ऐसा इंसान जो भी बोलता है वो सच होने लगता है। तो I hope मैं अच्छा बोलूँ, लेकिन अच्छा आपके कर्म भी तो अच्छे होने चाहिए यार कि मैं अच्छा बोलूँ। आप कुछ भी करोगे और मैं वाह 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 वाह, मैं क्या चमचा हूँ आपका, हैं?